अगर आप फ्यूचर और ऑप्शन में ट्रेड करते हैं तो ये वीडियो ज़रूर आपके लिए है। नमस्कार, मैं अजीत सिंह स्वागत करता हूं आपके चैनल Thakur Capital में। अगर देखा जाए तो फ्यूचर और ऑप्शन सेगमेंट क्यों है, ये हम लोग समझने की कोशिश करेंगे। क्या ये रिटेल के लिए है, क्या रिटेल को इसमें ट्रेड करना चाहिए? ज़रूर सबकी जानकारी हम लोग कोशिश करेंगे इस वीडियो में बताने की। अगर आप देखें तो जो बड़े-बड़े होल्डिंग्स हैं, बड़े-बड़े होल्डिंग्स हैं वो कौन बाय करता है? एक तो डी I S बाय करते हैं, एफ I S बाय करते हैं, या ज़्यादा से ज़्यादा प्रमोटर्स के पास होती है। तो एफ I S और डी I S पे कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है कि वो कब भी शेयर्स बाय कर सकते हैं, सेल कर सकते हैं, और उनको किसी को बताना नहीं है, मतलब सेबी को नहीं बताना है, एक्सचेंज को नहीं बताना है। मगर प्रमोटर्स होल्डिंग में अगर प्रमोटर्स अपनी होल्डिंग खुद की बेचते हैं तो उनको एक क्वार्टर पहले एक्सचेंज को इन्फॉर्म करना होता है, सेबी को इन्फॉर्म करना होता है कि वो क्या रीज़न की वजह से बेच रहे हैं। तो हम लोग उनका तो ट्रैक नहीं कर सकते। एफ I S और डी I S जब भी शेयर्स खरीदते हैं या बेचते हैं तो जो उनकी क्वांटिटी होती है बहुत हैवी होती है। तो अब एक चीज़ समझना, अगर मार्केट जैसे कोविड के सिचुएशन में मार्च में 2020 में गिरा तो जो रिलायंस के शेयर्स 48% का जो स्टेक है वो मुकेश अंबानी जी के पास है और बाकी का है F I S D I S सबके पास है। तो क्या आपको नहीं लगता कि आपसे और मुझसे ज़्यादा वो रिसर्च करते हैं, वो एक्सपर्ट हैं आपसे और मेरे से ज़्यादा, तो उन्होंने प्रिडिक्ट कर लिया होगा कि मार्केट गिरने वाला है? और अगर प्रिडिक्ट कर लिया होगा तो उनको तो अपने शेयर्स, सब शेयर्स बेच देने चाहिए थे। रिलायंस इंडस्ट्री के, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के, एशियन पेंट के, हर एक कंपनी के शेयर्स उनको बेच देने चाहिए होते और नीचे वापस बाय कर लेते। मगर आप एक बात समझना, अगर वो इतनी हैवी क्वांटिटी, अगर मैं कहता हूँ कि 400 करोड़ शेयर्स इशू है रिलायंस इंडस्ट्री के और उसमें से 48% मुकेश अंबानी जी के पास है, तो क्या 200 करोड़ शेयर्स अगर वो बेचेंगे तो कोई खरीदने वाला है? अगर आज वैल्यूएशन देखें तो 14 लाख करोड़ की है, तो अगर वो 7 लाख करोड़ के शेयर्स या 4 लाख करोड़ के शेयर्स अगर बेचेंगे एफ I S और डी I S तो कौन बाय करेगा? ये तो सिर्फ हम लोग बात कर रहे हैं रिलायंस इंडस्ट्री की। उसी तरीके से T C S, T C S का जो वैल्यूएशन है वो है 10 लाख करोड़ का, और वहां पे भी अगर एफ I S और डी I S अपनी होल्डिंग्स बेचेंगे 3 से 4 लाख करोड़ की या 2 लाख करोड़ की, तो कौन बाय करेगा? बिल्कुल नहीं, कोई बाय नहीं कर सकता। इसीलिए एक ऑप्शन है फ्यूचर और ऑप्शन का। वो क्या करते हैं, अगर उन्होंने कैश सेगमेंट में बाय किया हुआ है तो वो फ्यूचर और ऑप्शन से वो अपनी पोजीशन को हेज करते हैं, मतलब जो अपना रिस्क है वो कम करते हैं। एक समझाने की आपको कोशिश करते हैं। अगर सपोज दैट मैंने 100 शेयर्स बाय किए हैं, 100 शेयर्स बाय किए हैं रिलायंस इंडस्ट्री के या स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के, तो जब ये शेयर्स नीचे आने लगेगा तो मैं फ्यूचर में वो 100 शेयर्स बेच दूंगा। एग्जाम्पल के लिए आज स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का जो लॉट साइज है फ्यूचर में वो है 3000 का, और मैंने अगर three thousand, three thousand quantity cash segment में बाई की है और मुझे ऐसा लगता है कि फ्यूचर में नीचे आ जा रहा है, प्राइसिंग नीचे आएगी, तो मैं फ्यूचर में उसको शॉर्ट कर दूंगा। अगर मैं शॉर्ट करता हूँ और वो 20 रुपया वहाँ से नीचे आ गया तो मैं जो कैश सेगमेंट में तीन तीन हज़ार शेयर्स पड़े हैं मेरे, उसमें मुझे बीस रुपये का नुकसान होगा। और जो मैंने फ्यूचर सेगमेंट में सेल किया है, जो शॉर्ट सेलिंग कहते हैं, उससे मुझे बीस रुपये प्रॉफिट होगा। तो ना मुझे प्रॉफिट हुआ, ना मुझे लॉस हुआ, मैंने अपनी पोजीशन को हेज कर लिया। उसी तरीके से ऑप्शन है। अगर ऑप्शन, अगर मार्केट नीचे आ रहा है तो जो कॉल है, कॉल हम लोग राइट करते हैं, कॉल सेल करके हम अपने पोजीशन को हेज कर सकते हैं, अपने नुकसान को कम कर सकते हैं। तो ये सब जो चीज़ें हैं, ये मोस्ट ऑफ डीआईएस और एफआईएस के लिए है कि वो अपनी पोजीशन को प्रॉपरली अच्छी तरीके से मेंटेन कर सकें। ये बिल्कुल रिटेलर के लिए नहीं है। इसीलिए अगर आप देखें तो स्टॉक एक्सचेंज सेबी एक ऐसी ऐसी गाइडलाइन ला रही है कि जो रिटेलर है, नॉर्मल रिटेलर बिल्कुल स्टॉक फ्यूचर ऑप्शन में ट्रेड ना कर सके। और अगर आप फ्यूचर ऑप्शन में ट्रेड करके पैसा कमा रहे हैं तो मैं कहता हूँ ऊपर वाले की कृपा है बहुत बड़ी कि आपको पैसे मिल रहे हैं फ्यूचर ऑप्शन में ट्रेड करके। अगर आप Money Management रूल नहीं लगा रहे हैं और कोई कुछ यूज़ नहीं करते उसके बाद भी, तो फ्यूचर ऑप्शन ट्रेड करना एक बहुत ही अलग चीज़ है। मैं तो ऐसा समझता हूँ कि ये रिटेलर के लिए नहीं है, ये एक ऐसा सेगमेंट है जहाँ पे एफआईएस और डीआईएस अपने पोजीशन को अच्छी तरीके से यहाँ पे अपनी पोजीशन को हेज कर सकें, इसीलिए फ्यूचर ऑप्शन क्रिएट किया गया। हमारे लिए बिल्कुल नहीं किया गया Retailers के लिए, क्योंकि ना उनके पास इतने पैसे हैं। और अगर आप मार्जिन देखें, अगर मार्जिन मैं कहूँ कि आज आप एक सिंगल स्टॉक में Investment करते हैं तो मैं कहता हूँ एग्जाम्पल हमने लिया स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का, लॉट साइज के हिसाब से आज 10 लाख करोड़, दस लाख की वैल्यूएशन है, मतलब स्टॉक प्राइस इंटू जो लॉट साइज है उनकी। आज अगर उनका तीन सौ, साढ़े तीन सौ का प्राइसिंग है और अगर तीन हज़ार का लॉट है, अगर हम इंटू करेंगे तो साढ़े नौ लाख, नौ लाख तक वैल्यूएशन आती है। ये टोटल कॉन्ट्रैक्ट वैल्यू हो गई। और उस कॉन्ट्रैक्ट वैल्यू पे आपको सिर्फ ढाई लाख पे ही वन लॉट का आपको लिमिट मिल जाता है। मतलब आप सोचो कि आपने 400 टाइम्स अपने मार्जिन को यूज़ किया है और अगर उसमें नुकसान होता है तो वो भी 400 टाइम्स होता है। अगर वो स्टॉक 10% नीचे हो गया तो समझो कि तीस रुपये नीचे हो गया और तीस रुपये पे तीन हज़ार नब्बे हज़ार रुपये के आपके नुकसान हो गया, आपने ढाई लाख रुपये लगाए थे और नब्बे हज़ार रुपये नुकसान हो गया। तो इतना बड़ा लीवरेज बिल्कुल रिटेलर को नहीं लेना चाहिए, बिल्कुल भी नहीं। रिटेलर एक सिंपल फ्यूचर ऑप्शन को छोड़ के भी पैसे अर्न कर सकता है, जैसे कि हम लोग कंटिन्यू चेक कर रहे हैं कि किस तरीके से आप पैसे अर्न कर सकते हैं, कौन-कौन से सेगमेंट में पैसे लगा सकते हैं, कौन-कौन से स्टॉक्स में पैसे लगा सकते हैं। स्टॉक अपॉर्चुनिटी में हम लोग कवर करते हैं हर सैटरडे को कि कहाँ पे आप पैसे लगाइए, जिसमें आप एक इक्विटी शेयर बाय करके आप मंथली बेसिस पे, वीकली बेसिस पे अच्छे रिटर्न्स कमा सकते हैं और भी बिना कोई फ्यूचर ऑप्शन के एम टू एम देखे हुए। तो रिटेलर को, रिटेलर को फ्यूचर और ऑप्शन सेगमेंट से दूर रहना चाहिए, क्योंकि फ्यूचर और ऑप्शन सेगमेंट रिटेलर के लिए बिल्कुल नहीं है। मैंने आपको समझाने की कोशिश की कि ये जो सेगमेंट है ये फ्यूचर और ऑप्शन ओनली फॉर एफ और डी I S के लिए कि वो अपनी पोजीशन को अच्छी तरह से हेज कर सकें। अगर मार्केट गिरता है तो उतनी बड़ी क्वांटिटी वो सेल नहीं कर सकते, वो सेल नहीं कर सकते तो वो कॉल राइट करके फ्यूचर शॉर्ट करके अपनी पोजीशन को, अपने नुकसान को कम से कम कर सकें। इसीलिए सेबी ने एंड एक्सचेंज ने ये प्रॉपरली एक सेगमेंट फ्यूचर ऑप्शन का रखा है। अगर हम आपको थोड़ा सा भी बता पा रहे हैं, समझा पा रहे हैं, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें, कमेंट करें। इस वीडियो को अपने फ्रेंड और रिलेटिव के साथ भी शेयर करें जो फ्यूचर ऑप्शन में Trading करते हैं, तो शायद वो भी समझ पाएँ कि फ्यूचर और ऑप्शन का जो सेगमेंट है वो रिटेलर के लिए बिल्कुल भी नहीं है। नमस्कार, धन्यवाद।